आगे देखते हैं कि इस लेसन में और क्या-क्या चीज़ें होती हैं और अहमद को जो इब्न बतूता हैं वो अपने ट्रैवलिंग के बारे में क्या-क्या बताते हैं, उनके बीच के कॉन्वर्सेशन को हम और डीपली जानेंगे। आइए देखते हैं। Now in this part of the conversation वो बताते हैं कि when our caravan arrived in Alexandria, कि जब हमारा जो कारवां है वो अलेक्जेंड्रिया में रुकता है, आई वॉज एक्साइटेड। तो इब्न बतूता कहते हैं कि I was totally excited, I wanted to see the famous Pharos there. वो वहाँ पे फेमस फैरस देखना चाहते थे। I know, I said quickly. तो वो लिटिल अहमद है वो कहता है कि हाँ मुझे पता है, वो जल्दी से बताता है that's a big light house from long ago, did you go up it. तो ये फैरस क्या है? तो ये एक लाइट हाउस है जो कि बहुत ऊंच, जिसकी जो हाइट है बहुत ज़्यादा है, है ना। लाइट, ये एक बहुत बड़ा लाइट हाउस है जिसकी हाइट बहुत ज़्यादा है। और वो अहमद पूछता है तो क्या आप वहाँ गए थे? तो इस पर जो इब्न बतूता है वो हंसते हुए उसे बताते हैं नो ही लाफ्ड। वो नो बोलते हैं और उसके बाद मुस्कुरा देते हैं, हंस देते हैं ज़ोरों से। The pharaohs was in ruins. अब जो वो फैरोज हैं वो तहस नहस हो चुके हैं या बर्बाद हो चुके हैं। रूइन का मतलब होता है बर्बाद होना, right. There wasn't a lot to see. अब वहाँ देखने लायक बहुत कुछ नहीं बचा है। But not far from Alexandria I met a holy man. लेकिन अलेक्जेंड्रिया से बहुत दूरी पर या कुछ ही दूरी पर मैंने एक होली मैन से, एक संत से मेरी मुलाकात हुई। तो उन्होंने मुझे बताया कि जिनका नाम था बुरहान अल दिन, राइट। अब आगे क्या होता है, he could see into the future. वो जो थे वो भविष्य में देख सकते थे और उन्होंने कुछ जो है मिस्टर इब्न बतूता को बताया था। वो क्या चीज़ें बताई थी? And what did he tell me. और वो बताते हैं कि तुम्हें पता है उन्होंने मुझे क्या बताया, you are going to visit India and China, कि तुम इन फ्यूचर इंडिया और चाइना को विजिट करने वाले हो। And on your travels you are going to meet many old friends. और तुम्हारे इस ट्रैवलिंग के दौरान आप बहुत सारे अपने पुराने जो यंग फ्रेंड्स हैं या पुराने दोस्तों से मिलेंगे। इस यात्रा के दौरान अपने पुराने दोस्तों से आप मिलेंगे। I was happy about this. वो कहते हैं कि मैं बहुत खुश था ये सब सुनकर कि I am going to go far, मैं बहुत दूर जाने वाला था क्योंकि अब I thought, वो यह सोचते हैं। ओके, आगे देखते हैं। And did you go to India and China in the end. ये अहमद पूछते हैं इब्न बतूता से, अपने अंकल से, तो क्या आप एंड में इंडिया चाइना गए थे?
तो इस पर जो है इब्न बतूता रिप्लाई करते हैं wait and see Ahmad smiled my uncle. तो वो क्या करते हैं, बोलते हैं रुको अहमद, देखो तो सही, सुनो तो पूरी कहानी, और इतना कहते हुए मुस्कुरा देते हैं। I arrived in Cairo eight months after I first left home. What a big city. तो वो कहते हैं अब वहाँ से निकलने के बाद हम कायरो पहुँच गए थे आठ महीनों के इंटरवल के बाद, और उसके बाद ये पहला समय था जब हम इतनी बड़ी सिटी में पहली बार हमने इतनी बड़ी सिटी को देखा था। And what a lot of people, और यहाँ कितने सारे लोग थे। And they never stop running here and there day and night. और वहाँ पे उन्होंने नोटिस किया कि यहाँ मतलब कायरो के जो लोग हैं वो कभी नहीं रुकते, हमेशा कुछ ना कुछ काम के लिए दौड़ते भागते रहते हैं। आप ऐसे सिटीज़ में आप अपनी मुंबई को देख सकते हो, बेंगलुरु को देख सकते हो, तो ऐसे जो सिटीज़ हैं जो कंटिन्यूसली रनिंग करते रहते हैं, मतलब दिल्ली को देख सकते हो, ऐसी सिटीज़ जो दिन भर चलती रहती है। तो सेम वैसी ही सिटी उन्होंने बताया कि क्या कायरो थी, वहाँ वो बहुत बड़ी सिटी थी और वहाँ बहुत सारे लोग थे, और वहाँ पे जो लोग थे दिन रात चलते रहते थे, कभी रुकते नहीं थे। And near Cairo there are pyramids. वो बताते हैं कायरो के पास पिरामिड्स भी बने हुए हैं, और वो कैसे हैं, big old buildings from the ruler of Egypt long ago. देखो बच्चों, you can see on the screen कि पिरामिड्स इस शेप के होते हैं, जस्ट लाइक ट्रायंगुलर शेप में होते हैं ये, राइट। तो ये क्या होते हैं, बड़ी ऊंची इमारतें होती हैं, और ये जो रूलर्स ऑफ इजिप्ट थे उनकी, उन्होंने बनवाई होती हैं। And were they in ruins I asked. तो वो पूछते हैं, मतलब अहमद अगेन इब्न से पूछता है, क्या वो भी तहस नहस हो चुकी हैं, बर्बाद हो चुकी हैं? No, not the pyramids, he smiled. वो कहते हैं नहीं नहीं, पिरामिड्स तो बिल्कुल नहीं, और मुस्कुराते हैं। Next I journeyed up the river Nile. तो बोलते हैं उसके बाद कायरो के बाद हम आगे की तरफ बढ़े और हम नील नदी पर पहुंच गए थे। After this we travelled on camels through the hot desert. उसके बाद हम कैमल के ऊपर सवारी करते हुए हॉट डेजर्ट पे जा रहे थे, क्योंकि वहाँ पे डोंकीज वर्क नहीं करेंगे या उनसे ट्रैवलिंग करना पॉसिबल नहीं है, right. There were lots of hungry hyenas there and at night we need to be very careful. तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि जब they were in the desert area, he was saying कि वहाँ पे he has seen so many hungry hyenas. So at night उसका कहना ये था कि अगर वो लोग सो जाएंगे तो ये जो हंग्री हाइना है वो उनको फीस्ट की तरह मज़े से खाएंगे, राइट। तो ये वो नहीं चाहते थे, इसलिए उन्होंने कहा कि फॉर this, कि ऐसा ना हो, है ना, for this only we have to be very careful, right. Of course I cried excitedly. तो अहमद कहता है बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, मैं मान गया आपकी बात को, और ये अहमद कहते हुए ज़ोर से चिल्लाता है।
One night a big hyena came and took everything from my bag. एक रात को एक बड़ा सा हाइना आता है, इब्न बतूता बता रहे हैं ठीक है, और वो मेरे बैग से सारे खाने की चीज़ों को लेके जाता है, right. But we soon left the desert. लेकिन इस, ये जो इंसिडेंट हुआ था इसके बाद हम नहीं चाहते थे कि अब वो हाइना हमारे किसी और कैरवान के जो पिलग्रिम हैं उनके जो खाने की चीज़ों को ले जाए या हम में से किसी को खा जाए, ऐसा ना हो करके हम डेजर्ट को लेफ्ट कर देते हैं। अब कारवां क्या होता है, जैसे मैंने बताया ग्रुप ऑफ पीपल होता है या ट्रुप्स ऑफ पिलग्रिम्स को हम कारवां कहते हैं, जो एक जगह से दूसरे जगह तक साथ ही होकर के पूरी यात्रा करते हैं, शुरुआत भी साथ करते हैं और समाप्ति भी लगभग साथ ही कहते हैं। तो ये कारवां हुआ, राइट। इसके बाद हम देखते हैं, ओके, फिर उसके बाद वो कहते हैं कि then I travel to the holy city of Jerusalem. अब वो कहाँ पहुँच गए हैं? Holy city of Jerusalem and visited the famous buildings there. वहाँ पे जो वहाँ की फेमस बिल्डिंग्स थी उनको विजिट करते हैं। Next I went to Damascus. उसके बाद जेरूसलम से कहाँ चले गए? दमस्कस चले गए। What a beautiful city. So according to him it was a beautiful city. Then I travel to Arabia and visit Medina. उसके बाद वो गए अरेबिया और वहाँ पे उन्होंने क्या विजिट किया? मदीना विजिट किया। And in the end I arrived in Mecca. और at the end of his journey, अभी जर्नी एंड नहीं हुआ है जो, क्योंकि उन्होंने मक्का का प्लान किया था तो मक्का वो फाइनली पहुँच चुके हैं। After a year and a half, it was wonderful to arrive in the city of my pilgrimage. तो एक साल या डेढ़ साल का जो ये सफ़र है, क्योंकि उनको कुछ अच्छे से याद नहीं था कितना लंबा ड्यूरेशन लगा था, तो उनके अकॉर्डिंग मोस्ट प्रोबेबली ये एक साल से कुछ ज़्यादा लंबा समय था। इतनी लंबी ट्रैवलिंग करने के बाद फाइनली वो अपने फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुंच चुके थे जिसके लिए उन्होंने ये पिलग्रिम स्टार्ट की थी और अपने पूरे कारवां के साथ वो मक्का पहुंच चुके थे। I learn from holy man there and prayed for three weeks. तो वहाँ पे वो कहते हैं कि वहाँ जितने भी संत महात्मा थे उनसे उन्होंने अपने धर्म की बहुत सारी चीज़ों को सीखा, साथ ही साथ वहाँ पे तीन हफ्ते रुक करके सभी के जीवन में अच्छी चीज़ें हों इस चीज़ की कामना भी की, प्रेयर भी की, प्रार्थना भी की, राइट। आगे देखते हैं क्या होता है। And did you come back home then, I asked. तो यहाँ पे अहमद पूछते हैं क्या आप उसके बाद वापस आ गए थे? No, every night I thought of the holy man Burha al Din and of India and China. तो वो कहते हैं नहीं नहीं, फिर मैं हर रात यही सोचता था कि उस व्यक्ति ने जिसका नाम बुरा अल दिन था, उसने कहा था कि मैं इंडिया चाइना भी जाऊंगा। I was a true traveller now. अब क्योंकि मैंने इतनी लंबी जर्नी कर ली है तो मैं एक बहुत ही अच्छा ट्रैवलर हूँ और एक दृढ़ ट्रैवलर। ट्रू ट्रैवलर का मतलब है डिटरमाइंड ट्रैवलर, या हिंदी में हम कह सकते हैं कि दृढ़ निश्चय वाला ट्रैवलर हूँ कि अब मैंने डिसाइड कर लिया, अब देखते हैं क्या होता है। सो, वहाँ पे वो कहते हैं I didn't want to stop, क्योंकि उस व्यक्ति ने, होली संत ने कहा था कि भाई आपको वहाँ जाना है, तो अब मैं रुक नहीं सकता था। So I left Mecca with the ruler of Persia caravan. तो वो कहते हैं मैंने अब अपने पास सारे पिलग्रिमेजेस को वहीं छोड़ दिया था, अब मैं नए ट्रिप के साथ या नए ट्रिप ऑफ पिलग्रिमेज के साथ या नए कैरवान के साथ जुड़ गया था जिसमें रूलर ऑफ पर्शिया भी थे। When I was young, I heard many stories about the wonderful towns. तो वो कहते हैं जब मैं जवान था या थोड़े कम आयु का था, उस समय मैंने बहुत खूबसूरत टाउन्स या सिटीज़ के बारे में बहुत सारे अच्छी कहानियाँ सुनी थी। But on my journey I saw something very different. मतलब जिस प्लेस को विजिट कर रहे थे उनके बारे में उन्होंने कुछ समय पहले कहानियाँ सुनी होंगी, लेकिन जो दृश्य मतलब उनको उन्होंने ड्रीम किया था, इमेजिन किया था, शायद आज वो एक्चुअल जगह पर आकर के कुछ अपोजिट फील कर रहे थे। इसलिए उन्होंने कहा कि but on my journey I saw something very different, कि जब मैं अपनी जर्नी में उन सभी स्थलों पर, अभी जो पर्शियन कैरावंस के साथ निकले थे उन स्थलों पर जब मैं विजिट करता हूँ तो मैं बहुत डिफरेंस महसूस कर रहा था। Years before the Mongols came to these towns, तो वो कहते हैं कि कुछ सालों पहले की बात है, जो मंगोल्स थे वो इन शहरों में आए थे। They killed a lot of people and I saw many houses in ruins there. तो वो कहते हैं जब मंगोल्स आए थे तो उन्होंने क्या किया, यहाँ पे बहुत सारे लोगों को उन्होंने मार दिया था और उन्होंने क्या देखा कि यहाँ पे बहुत सारे घर जो हैं पूरी तरह से क्षतिग्रस्त थे, तबाह हो गए थे, बर्बाद हो गए थे। Perhaps the most interesting town of that journey was Wasit. तो जो अब उन्होंने नेक्स्ट जर्नी स्टार्ट की थी मक्का के बाद, जो उन्होंने पर्शियन कैरावान या पर्शियन रूलर के साथ स्टार्ट किया था, वहाँ की सबसे इंटरेस्टिंग सिटी उनको जो लगी थी वो थी Wasit. A number of men with no money live there in a big house, is according to him कि बहुत सारे लोग एक बड़े से घर में रहते थे जिनके पास कुछ एक भी पैसा नहीं था या कुछ नहीं था। In the evening they prayed and ate their dinner. शाम को वे कर, कर, शाम को वो लोग क्या करते थे, वो अपने ईश्वर की प्रार्थना करते थे और वहाँ बैठ करके अपने रात का भोजन समाप्त करते थे। Then they sat near a big fire and told stories. तो उसके बाद क्या करते थे, वो राउंड शेप में एक सर्कल बना करके कैंप फायर करते थे, यानी बीच में आग जला लेते थे और एक दूसरे को अपनी अपनी पुरानी स्टोरीज बताते थे, बताते थे जो उन पर आप बीती होगी शायद।
Suddenly some of them walked into the fire कुछ लोग तो आग के पास भी चले जाते थे। Then they ate the fire और क्या करते थे? They the people started eating the fire आग को का गोला खाने लगते थे। One man put a snake head in his mouth एक आदमी तो ऐसा भी था, है ना, वो अपने एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं। एक आदमी तो ऐसा भी था जिसने एक ज़िंदा सांप को पकड़ा and he put the head of that snake in his mouth and ate it alive वो कहते हैं कि उस ज़िंदा सांप के जो फन को उसने पकड़ा मतलब जो उसका हेड वाला पार्ट है उसको पकड़ा और उसके मुँह, उसको अपने मुँह में डाला और ज़िंदा सांप को वो खा गए थे। And you saw all that I cried तो अहमद ये सब सुन करके जैसे आप और मैं अलग अलग डिफरेंट फेसेस बना रहे हैं क्योंकि ये थोड़ी सी अजीब सी वियर्ड सी बात है तो वैसे ही अहमद को भी लगी थी कि कैसे कोई किसी भी मतलब ज़िंदा सांप को खा सकता है। तो वो कहता है कि आ, और आप ये सब देख पा रहे थे? यस ही लाफ तो इस पर इबन बतूता कहते हैं हाँ बिल्कुल देख रहा था क्योंकि क्या करता? अब वहाँ था मैं। I visited many interesting towns after that वो कहते हैं इसके बाद मैंने और भी कई इंटरेस्टिंग जगहों पे विजिट किया but I never saw man eat fire and snakes again लेकिन मैंने कभी नहीं देखा था कि यहाँ पे जिस तरह लोग क्या करते थे आग को खा लेते थे या ज़िंदा सांप को खा लेते थे, वैसे ही कहीं और कहीं कोई खाता होगा। तो यहाँ ही के लोग थोड़े से वियर्ड बिहेव करते थे। आगे देखते हैं स्टोरी में क्या है। उसके बाद इबन बतूता कहते हैं then I went to Baghdad उसके बाद मैं कहाँ गया था? बगदाद गया था। It was a really wonderful city but I was ill there मैं फिर से वहाँ बीमार हो गया था। So I sent soon went back to Mecca तो मैं जल्द ही फिर से मक्का चला गया। I learn from holy man and prayed there for a year and slowly I felt better तो वो कहते हैं तो फिर मैं अगेन मक्का गया। पहले उन्होंने मक्का में क्या किया था? तीन हफ़्ते रुक करके प्रेयर की थी। तो अगेन यहाँ पे वो मक्का पहुँच गए हैं, फिर से वो कुछ सूफियों से मिले हैं एंड then उन्होंने कुछ एक साल रुक करके फिर वहाँ पे प्रेयर स्टार्ट की अपनी और धीरे धीरे उनको महसूस होने लगा कि वो उनको अच्छा लग रहा है। And what did you do next I asked तो वो पूछते हैं कि क्या आपने किया इसके बाद? वो कहते हैं कि I travelled by sea for the first time it was my worst journey तो वो कहते हैं कि इसके बाद मैं पहली बार समुद्री यात्रा कर रहा था और ये सबसे मेरी बुरी यात्रा थी। You can hear all about it some other day तो वो कहते हैं कि तुम इसके बारे में कभी और मुझसे कहानी सुन सकते हो, आज के लिए इतना ही है। सो स्टूडेंट्स क्या आपको इस कहानी में अभी तक समझ में आया है कि ये एक्चुअली इंडिया और चाइना पहुँचे कि नहीं? I need the answer of this question in the comment box. Please answer it on the comment box. Thank you so much. आगे बढ़ते हैं हम वर्ड मीनिंग्स की तरफ़। आइए देखते हैं वर्ड मीनिंग्स और समझने की कोशिश करते हैं।
आइए अब थोड़ा सा जेनेट हार्डी गोल्ड के बारे में जान लेते हैं। Janet Hardy Gold was taught English as a foreign language in many countries, right? She also writes regularly for the Guardian Weekly, है ना, the Speak English section. She has also authored many books for students all over the world. Her work, The Travel of Ibn Battuta, is an adapted travel account of Ibn Battuta, who was a 14th century scholar. He traveled widely and wrote with his friend an account of all his adventures, Rihla. The present chapter is an extract from one of the chapters in his book. तो खुद इब्न बतूता ने अपनी एक बुक लिखी थी और ये जो लेसन अभी हमने समझा है that is an extract of that book. ठीक है, एक छोटा सा अंश है उस पार्ट का। चलिए अब मीनिंग की तरफ बढ़ते हैं। And now first, uh, word you can see on your screen, that is journey. Journey का मतलब है टू गो डिफरेंट प्लेसेस, बहुत इजी वर्ड है। पिलग्रिमेज, अब a journey to a holy place. ठीक है, हम अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि हम यात्रा करते हैं, अ, रथ यात्रा करते हैं या चार धामों की यात्रा करते हैं। आप लोगों ने लोगों को कांवर उठाकर भी यात्रा करते हुए देखा होगा। तो ये जो है उन्हें हम क्या कहते हैं, पिलग्रिमेज कहते हैं। आपको एग्जाम्पल्स के थ्रू I hope समझ में आया होगा। फिर है कैरावन। कैरावन क्या है? A group of people travelling, जहाँ पे एक बहुत बड़े ग्रुप में लोग जो हैं ट्रैवल करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, कैरावन कहते हैं। पिरामिड क्या होता है? A structure whose outer surface are triangular and converge to a single point at the top. जैसे मैंने आपको पहले भी दिखाया था कि पिरामिड जो है ट्रायंगुलर शेप में होता है और इसका सबसे ऊपर वाला पार्ट जो होता है बहुत ही पॉइंटेड होता है, राइट। और ये जो पिरामिड आप देख रहे हो ये मिस्र सभ्यता से प्राप्त हुआ है हमें, ठीक है। फेरस की तरफ, फेरस क्या है? The title of a king of ancient Egypt. तो हमने वहाँ पे लाइट हाउस की बात की थी, तो वहाँ पे जो फेरोज है, अब ये इसके मीनिंग बताते हैं कि ये किंग के मतलब जो एंशिएंट इजिप्ट किंग्स थे, है ना, उनका टाइटल होता था, उनके सम्मान में बहुत ऊंची ऊंची इमारतें बनाई जाती थी। इन र्यून्स मतलब कहने का है कि तहस नहस हो जाना, हिंदी में, इंग्लिश में आपको बताती हूँ मैं। In old and broken condition और स्टेट, मतलब पूरी तरीके से अस्त व्यस्त या टूट फूट जाना हम कह सकते हैं। Hyena, hyena is a wild animal, right, like a dog that eat things which it find. तो हाइना एक ऐसा जानवर है, वाइल्ड एनिमल है, जो थोड़ा कुत्ते की तरह दिखता है, डॉग की तरह दिखता है और जो उसे खाने को मिल जाता है वो उसे खाता है। बेसिकली ये डेजर्ट में ही पाए जाते हैं।
जिसे हम भेड़िया भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। ओके, यहाँ पे कुछ प्लेसेस बताए गए हैं। You are getting a list of places जहाँ जो हमने नाम पढ़े हैं। आइए देखते हैं कि ये प्लेसेस है कहाँ। जो पहला वर्ड हमने पढ़ा था तंजीर, ये मार्को का मेजर शहर है जिसे हम तंजीर कहते हैं। फिर हमने बात की थी ट्यूनिस की, ये ट्यूनीसिया के कैपिटल हैं। फिर हमने बात की थी अलेक्जेंड्रिया की, ये इजिप्ट का एक जो मेजर शहर है वो। फिर बात आती है कायरो की, तो जो इजिप्ट के कैपिटल को हम कायरो कहते हैं। I hope आपको स्क्रीन पर इसकी विजुअलाइजेशन हो भी रही होगी, है ना। उसके बाद हम नाइल, इसके बाद हम नील पे आते हैं। ये एक मेजर रिवर है इजिप्ट की, आप जैसे कि देख सकते हैं। फिर बगदाद, ये एक इराक का कैपिटल है। वसित, ये ईस्टर्न इराक में प्लेस्ड है, ये या वहाँ की एक जगह है। फिर अल्जीर की बात करते हैं, ये अल्जीर जो है वो कैपिटल सिटी है। कॉन्स्टेंटाइन, कॉन्स्टेंटाइन जो है a city in the north east of Algiers, ये अल्जीर के नॉर्थ ईस्ट, अ, डायरेक्शन में पाया जाता है। उसके बाद है अरेबिया, अरेबिया जो है जिसे हम सऊदी अरेबिया आप कहते हैं। उसके बाद है मक्का मदीना, ये तो बहुत ही कॉमन नेम है, आप सब लोगों ने सुना ही होगा। तो यहाँ पे जो लिखा है also written as Mecca in English, two most sacred Islamic cities in the Saudi Arabia. Jerusalem, the capital of Palestine. Okay, Damascus, the capital of Syria. Persia, now called Iran, Persia को हम ईरान कहते हैं। तो ये सारी सिटीज आपने देखा कि किसने पूरी ट्रैवल कर रखी है, तो ये ऑफ कोर्स मिस्टर इब्न बतूता ने ट्रैवल कर रखी है। Now we will move toward the comprehension part of this lesson, और आइए देखते हैं क्वेश्चन आंसर सेक्शन में क्या है और आपको क्वेश्चन आंसर्स के थ्रू इस लेसन को और क्लियर करने की कोशिश करते हैं। Okay, the first question you can see on your screen that is who was Ibn Battuta. तो इब्न बतूता कौन थे? तो जैसे कि आप जानते हैं कि इब्न बतूता जो थे अहमद के अंकल थे और एक बहुत ही डिटरमाइंड और एंथुसियास्टिक ट्रैवलर थे। तो you can write in this way कि Ibn Battuta was Ahmed's uncle and a travel enthusiastic and an enthusiastic traveller भी कह सकते हैं, राइट। सेकेंड क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है what was the first journey of Ibn Battuta. तो इब्न बतूता की फर्स्ट जर्नी कहाँ थी? तो इब्न बतूता की फर्स्ट जर्नी कहाँ थी? वो पहली बार मक्का की यात्रा करने जा रहे थे। तो आप लिख सकते हैं कि Ibn Battuta first journey was a pilgrimage to the holy city of Mecca. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
Next question is on your screen. To whom is Ibn Battuta narrating his journey? तो क्वेश्चन का कहना ये है या मतलब ये है कि इब्न बतूता अपनी पूरी स्टोरी के बारे में किसे समझा रहे थे या बता रहे थे। तो yes of course Ibn Battuta is narrating his journey to his nephew Ahmad. वो किसे बता रहे हैं? अहमद को, यानी अपने भांजे को बता रहे हैं। Okay, what does one learn by travelling around the world according to Ibn Battuta? According to Ibn Battuta. तो जैसे कि मैंने आपको reading and during the explanation मैंने बताया था कि, अ, इब्न बतूता के अस-, अनुसार जो है ट्रैवलिंग की कुछ एडवांटेजेस भी हैं और कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं, तो दोनों ही ये चीज़ उन्होंने बताई थी। तो you can write that according to Ibn Battuta by travelling one can get to meet new people, do exciting things and explore them, right? But they can also face some troubles during their whole travelling, है ना। पूरी ट्रैवलिंग के दौरान उनको बहुत सारी समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता। Okay, coming towards the next question, that is question number 5. Did Ibn Battuta discontinue his journey when he fell ill in Constantine? What did he his friends do for him? तो वो कहते हैं कि क्या इब्न बतूता जब बीमार हुए तो उन्होंने अपनी जर्नी को डिसकंटिन्यू कर दिया था और उनके दोस्तों ने उनके लिए क्या किया? तो yes of course Ibn Battuta fell ill in Constantine, ये बिल्कुल सही बात है कि वो कॉन्स्टेंटाइन में बीमार हुए थे, बट उन्होंने क्या नहीं किया था, अपने ट्रैवलिंग को या अपनी जर्नी को डिसकंटिन्यू नहीं किया था, है ना। तो और उनके जो, अ, ट्रैवलर फ्रेंड थे उन्होंने क्या किया था कि आपको याद होगा कि उन्होंने डोंकी के ऊपर जो है इब्न बतूता को बैठा दिया था और बैक साइड से उन्होंने डोंकी को हिट करना स्टार्ट किया ताकि डाउन टूवर्ड्स the road वो जल्दी ही अपने नेक्स्ट डेस्टिनेशन तक पहुँच सके। तो इंग्लिश में आप कैसे लिखेंगे? तो you can write yes Ibn Battuta fell ill in Constantine but he did not discontinue his journey, right? His friends helped him by putting him on his old donkey and hit the donkey from the behind so that he could go quickly down the road. Okay, next question is, were the travelers of Ibn Battuta adventurous? Give reason for your answer. कहने का मतलब है क्या जो एडवेंचर, क्या जो इब्न बतूता ने ट्रैवलिंग की थी वो बहुत ही एडवेंचरस थी? अपने वाक्यों में आपको लिखना है और इसके साथ-साथ आपको क्या देना है, उसका एक कारण देना है। तो yes indeed the Ibn Battuta travels were adventurous. Indeed मतलब आप समर्थन कर रहे हैं कि जो इब्न बतूता का जो ट्रैवल था वो बहुत ही एडवेंचरस था। He travelled many cities and met new people. तो वो कई शहरों पर उन्होंने, आ, वहाँ पे ट्रैवलिंग करी और साथ ही साथ उन्होंने कई लोगों से मिले वहाँ पे। He fell ill and again travel. तो वो एक बार बीमार भी पड़े थे, लेकिन फिर उन्होंने हिम्मत की, अपने आप को स्वस्थ किया और फिर उन्होंने ट्रैवलिंग स्टार्ट की, right. He did not stop, वो कभी रुके नहीं। He was more enthusiastic every time he travel. तो वो कहते हैं कि वो और डिटरमाइंड होते चले गए थे जितना ही उनके टाइम या ड्यूरेशन जो है ट्रैवलिंग का वो बढ़ता चला जा रहा था, right. Even after his illness he continue to travel and discovered new things. हालांकि वो बीमार थे उसके बाद भी उन्होंने अपनी हिम्मत को बनाए रखा, है ना, अपनी विल पावर की मदद से वो क्या करते रहे, वो कंटिन्यू किया उन्होंने अपनी जर्नी को, और उसके बाद उन्होंने क्या किया, उन्होंने कई चीज़ों को डिस्कवर किया। He visited Medina and Makkah and he learned from the holy men. इसके बाद उन्होंने मक्का और मदीना को विजिट किया और सूफियों से कई चीज़ों को सीखा, कई तरह की अच्छी अच्छी बातें सीखी और उन्होंने प्रेयर्स करने को भी सीखा और उसके बाद कुछ हफ्ते रुक करके उन्होंने वहाँ पे प्रेयर्स भी की थी। This show that Ibn Battuta not just traveled for the sake of adventure but he learned holy things too. तो ये शो करता है कि इब्न बतूता ने केवल ट्रैवलिंग जो है केवल एडवेंचर के पर्पस से नहीं की थी, बल्कि उन्होंने ये अपने ट्रैवलिंग के दौरान एडवेंचर करते हुए जो बहुत सारी अच्छी बातें भी सीखी, यानी होली थिंग्स को भी सीखा, साथ ही साथ बहुत सारी प्रेयर्स को भी सीखी। On this journey, on his journey to Wasit, he came across odd things to men eating snakes and fire. तो उन्होंने, अ, सबसे बुरी बात उनको वसित में लगी थी या सबसे ज़्यादा वियर्ड चीज़ें उन्होंने फाइंड आउट की इन वसित कि वहाँ पे जो लोग थे वो आग के गोलों को खा लेते थे और कच्चे सांप को भी वो सीधा निकल जा रहे थे। Now moving toward the last question of this lesson, that is Ibn Battuta traveled around the world for various reasons. What would be your reason to travel? तो इब्न बतूता का जो वर्ल्ड का जर्नी था या ट्रैवलिंग था वो अलग-अलग कारणों से था। अगर आपको ऐसी जर्नी करनी मिले तो आप क्यों ट्रैवल करेंगे, आपको बताना है, right. So I would love to travel to many cities as much as I can. Traveling gives us energy. I want to explore places and meet new people. I want to try new dishes and do exciting things that I have never done before. तो कहने का मतलब ये है कि ये सब कोर्स एक खुद का आंसर होता है, ये खुद के आंसर जैसा ही है कि जब भी हम ट्रैवल करते हैं बेसिकली हम क्या करते हैं, नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं जो हमने पहले कभी नहीं देखी। पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़, हम वहाँ जाके उन वहाँ के टेस्टी फूड को एक्सप्लोर करते हैं, वहाँ का मज़ा लेते हैं, राइट, वहाँ के एनवायरनमेंट में घुलने मिलने की कोशिश करते हैं। कुछ चीज़ें जो हमारे शहर में अवेलेबल नहीं हैं वो कुछ चीज़ें दूसरे शहरों में अवेलेबल हैं, तो हम उस चीज़ को एक्सप्लोर करते हैं और उसका आनंद लेते हैं। So in this way we have completed this chapter. I hope you understand this lesson. I will meet you with an another chapter. Till then, take care. Bye. See you soon.